हलो फ्रेंट्स फेस्टिवल सीजन शुरू हो गया है और अगर फेस्टिवल सीजन में हम कोई मिठाई ना बनाए तो फिर त्युहारों का मज़ाई क्या तो आज में आपके लिए कैसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसको बनाने के लिए ना हमें ना मावा चीये ना चाशनी न कंडेंस मिल्क नाही घी और उससे भी अच्छी बात यह है कि उसे हमें बहुत देर तक पकाने की जुरूर नहीं है सिर्फ तीन मिन्ट में हम इसको बना कर त्यार करेंगे तो चलिए फिर इस आसान सी बरफी को बनाना शूर करते हैं इंस्ट बरफी बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक बोल में डालना है नारील का बुरादा नारील का बुरादा लेते हमें एक चीज़ धियान रखनी है आजकल बारिश का मोसम हो सकता है नारील के बुरादे में हलकी से एक स्मैल हो जाए अगर ऐसा है तो आप उसे दो से 10 मिंट तक कड़ाई में अच्छे से से लें और उसके बाद यूज करें क्योंकि अगर आपने डिरेक्ट उस नारील के बुरादे को यूज कर लिया तो जो बरफी है ना उसका टेस्ट बलकुल खराब हो जाएगा तो इस चीज़ का आप ज़रूर धियान रखें तो यहां म मिठा पसंद है तो आप 2 चमच की जगाए डेरी चमच कर दें अपने टेस्ट के फोड़ेंग आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं अब हमें एक कटोरी इसमें मिल्क पाउड़र डालना है मिल्क पाउड़र आपके पास जो भी घर में वो लेबल हो वो आप इसमें डाल सकते इससे हमारी बरफिय ना बहुत जादा टेस्टी लगेगी तेख बरें तीनों चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब में यहां डालने हैं इसमें 5-6 दरगड़ी कुटी हुई इलाची अगर आपके पास इलाची ना हो या फिर आपको इसका टेस्ट पसंदना तो आप इससे स्किप कर सकते हैं तो आप इसको बाइंडिंग देनी है तो यहां में यूज कर रहे हूं घर की मलाई अगर आप मलाई यूज नहीं करना चाहते तो इसकी जिए क्रेम भी आप इसमें इसमाल कर सकते हो और अगर यह भी नहीं करनी है तो आप इसमें थोड़ा सा रूठ शरूपते और हमें अगलत करें अगर वह को पृटत अगे और हमें वहले उच्छी के लिए और इसको फैला लेना है इस तरीके से मोटाई आप अपनी पसंद के कम्या जादा कर सकते हैं तो यहां मैं इसको चकोश शेप दे रही हूं और स्पून से ही इसको ऊपर से भी थोड़ा सा हमें फ्लैट कर लेना है इस तरीके से और अब हमें इस पे कुछ ड्राइफ रूट्स लगाने हैं तो यहां मैंने कुछ काजो और बदाम काटके रखे हुए हैं वो मैं इस तरीके से लगा रही हूँ आप चाहें तो कोई भी ड पसंद है वो आप इस पे लगा सकते हैं और स्पून से इसको हमें इस तरीके से हलका सा प्रैस कर देना है ताकि बर्फी के अंदर जो ड्राइफ रूट्स है वो सैट हो जाए अब इसको हमें एक घंटे के लिए फ्रीज में सैट होने के लिए रख देना है एक घंटा हो कर सकते हैं और इसका आप टेक्स्चर देखिए कितना बढ़िया कोई कह सकता है कि इस वर्फी को हमने स्रिफ तीन मिंट के अंदर बनाया है और यह सोफ्ट कितनी है यह मैं आपको तोड़के भी दिखा रही हूं देखिए बिकुत सोफ्ट है फ्रेंट्स यह मूँ में जात ही घुल जाती है और बहुत टेस्टी बनती है तो इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा और आपकी जो भी फीड़ बैक है वो मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो मिलते हैं फिर एक नहीं रेसिपी के साथ